नमस्का दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत सागत है, तो आज यहाँ पर मैं discussion करूँगा कुछ companies के details के बार में, कुछ company से information आए है, जिस information आपके पास में मतलब आपको दिखाना चाहूँगा, जहासे आपको एक stock market के बार में जानकर यह आपको मिलता रह है, वहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, वह decision आप ले पाए time to time, तो चलो, कुछ information आपके साथ करूँगा, तो उससे पहले में request करूँगा, चनल को subscribe नहीं किया, तो जुरू कर लीजिएगा, और अभी तक अपने telegram को भी join नहीं किया, तो उसको भी कर लीजिएगा, निच अगर आपको अच्छा लगे, तो आप सीख कर खुद trade कर सकते हैं, तो चलो, देख लेते हैं, आज के कुछ स्टॉक के details के बारे में, तो सबसे पहले में जिस company के बारे में बात करूँगा, उसका नाम है ES bank, तो ES bank के उपर पिछले दिने में एक अच्छा खासा momentum देखने को मिला था, तो देखे, उतना खास performance नहीं है, फिर भी पंदा रुपीज तक अभी चलने वाला company देखने को मिला है, एक टाइम साथ रुपीज के नीचे भी चलना था, तो company के उपर ऐसे positivity क्यों आया, सबसे पहले बात जानना बहुत जोरी है, क्योंकि मार्केट जब react करते है तो किस basis से react करते हैं, वो जानना बहुत जोरी है, तो ES Bank का जो report आया है, कुछ मांत से में उस report को follow कर रहा हूँ, कुछ quarters में भी follow कर रहा हूँ, जब से इसका management team change हुआ है, तब से लेकर ES Bank अच्छा खासा performance करते जा रहा है, तो उसी साब से ES Bank ने इस बार भी Q4 result आने से पहल आने वाला है, Q4 result में, तो वो किस report से आया, किस से दिखने को मिला, चलो वो report पहले आपको दिखा रहेता हूँ, सब सब पहले में दिख्यों वेब साइट आपके सामने ही, यहापर देख सकते है, business today, मतलब business market today के उपर आ चुका हूँ, तो मैं पूरा credit site को दूंगा, अच् bank share, यहापर देख सकते है, private leaders stock in focus as deposit jump 10%, 10.6% in Q4, तो Q4 result आने से पहले ही एक बहुत बड़ा update दिया, तो deposit 10.6, देखे, bank का सबसे ज़्यादा problems क्या होते हैं, आप जानते हैं, कि bank का सबसे ज़्यादा problems है, deposit, अगर deposit ही नहीं मिला है, तो bank कहां से काम करेंगे, देखे, bank का का सबसे ज़्यादा काम क्या होते है, बानके चलिए, आप saving account आपका banks के ऊपर है, बानके चलिए, bank में आपका saving account है, तो आपने पैसा डाला, और साथी साथ current account में भी पैसा आपको दिया, तो yes bank को saving account से और current accounts में जो पैसा bank के हाथ में आया, वो bank क्या करेंगे, उस पैसे को चलते रहते है, अगर यह saving और current account का पैसा कम bank को मिला, तो वो loan ज़्यादा बाट नहीं सकते, तो यही bank का सबसे बड़ा दिक्कत था, यह bank का, लोगों का investment कम हो गया था, मतलब जो कासा ratio है, कासा ratio मतलब current और saving account, देखे current account और saving account, यह दोनों account में पैसा कम deposit होता था bank में, तो अभी वो 10% का jam हुआ इस बात, तो बहुत अच्छी बात है, इसके current stock के ओपर एक सांदर momentum देखने को मिला है, अगर आप ध्यान से देखेंगे, इस data को, देखें, आप एक report पे publish किया गया है, आप इसको देखें, देखें, deposit, deposit क्या बता जा रहा है, देखें, 21% के आसपास सबसे important points जो मुझे देखना है, वो है कासा ratio, तो कासा ratio मत बता रहा है के company को पर कितना पैसा आया है, bank में कितना पैसा आया है, देखें, December 2020 में जो पिछले quarter था, उसमें कासा ratio कितना था, उसका percentage के सबसे नहीं, उसका total figure के सबसे 63,900 था, और इस बार जो बन चुके है 67,400, त बहुत सामधार, obviously में एरे तेरे growth करना बहुत चाहिए, तो फिर भी अभी भी बहुत दूर है, उस level तक कासा ratio नहीं पहुचा, तो जिस हिसाब से bank loan दे पाएंगे, तो फिर भी मैं जूरू काऊंगा, यह पे year of year पे जो percentage है, वो अच्छा खासा jam देखने को मिला, और यह report publish होने के बाद, इस bank के उपर एक नजर या कुछ अलग से देखने को लगा, देखे, मैं कुछ quarters में follow कर रहा है, यह bank के उपर, तो मुझे companies के कुछ depthly बता दू, कुछ points मुझे बहुत अच्छा लगा, तो इस basis में, क्या इस bank के उपर निवेस करना चाहिए, देखे, फिलाल क के लिए सोच नहीं सकते, क्योंकि अभी भी उतना strong momentum देखने को नहीं मिला, strong performance नहीं देखने को मिला, तो जब company का कुछ सारे parameter करके ठीक हो जाएगा, तब इसको जरू सोचना, क्योंकि company देखे, बीच में बड़ा से बड़ा loss करते आया है, तो उसको फिर से recovery किया, अभी द sales growth मतलब थोड़ा सा changing हुआ, profit good में अभी ठीक ठाक नहीं है, तो रही बात company के cash flow में, तो जितना भी company के cash दिखा रहा है, उतना cash company हाथ में आ रहा है, तो यह अच्छी बात है, तो मैं ESBank के उपर focus रखने के लिए कहूंगा, मगर अभी investment के लिए उतना ज्यादा राई नही तो फिलाल के लिए ESBank के उपर investment करना बहुत बड़ा गलत होगा मेरे हिसाब से, तो second जो update है, वो अधानी ग्रूप के उपर है, तो वो कौन सा news के उपर है, अधानी total gas के उपर, देखिए, अधानी ग्रूप target, देखिए debt cut, मतलब जो करजा है, उसको cut करने के लिए अधान बड़ा crash देखने को मिला, वाल्ड के second reaches person बन गया था, गोतो मदानी जी, और वहां से आज, मतलब, top 20 के आसपास आचुके है, तो इसका मतलब सोचिए, दो से 20 के आसपास आना, इतना, मतलब, कितनी बुरी तरीके से पिटाय हो गया, और रही बात, खुद का, मतलब, impression का, तो वो भी गलत हो गया, गलोबाली मार्केट में, तो इसलिए अदाने ग्रूप कोसिस कर रहा है, खुद का जो depth है, वो पहले उसको मिटाएगा, अगर उसको मिटाने के बाद company को फीर से खड़ा करेंगे, तो इस हिसाब से देखाजे तो, obviously अदाने ग्रूप के एक companies के बा यही कारण है, क्योंकि अदानी ग्रूप कोसिस कर रहा है, हर parameters को positive लेगे जाने के लिए, और पिछले वीडियो में भी आपको बता था, अदानी ग्रूप के main जो company है, अदानी enterprises, वो company sensex 30 के उपर भी enter होने जा रहा है, तो वो अगर enter हो जाए, तो बाकी उस company को भी एक होँगा, इस तरीके से data देखकर खूस मत हो जाना, क्योंकि अदानी enterprise को जो हालत है, वो भारी भर कम गिरावट around 80% से भी जादा, तो फिर से थोड़ा सा recovery क्या, अभी 70% के 75% के आसपास देखने को मिला है, तो यह नजरी आपको भूनना नहीं चाहिए, रही बात company के उपर तो मैं जरू कहूँगा, company के उपर एक positive point मुझे अच्छा लगता है, company का करजा बहुत कम कर चुके है company ने, company का जो parameters है, वो अभी दिरे-दिरे करके सुधार देखने को मिला है, तो मैं जरू कहूँगा, अधानी total gas के उपर focus रखिए, company में stand जरूर है, क्योंकि इस company में हर parameter आपको अच्छा दिखेगा, मुझे जो point हमेशा में देखता हूँ, company के cash flow, क्या सही में company के cash flow maintain होता था, obviously maintain होता था, इतना company profit दिखाते थे, उतना ही profit हाथ में आ रहा था, तो कुछ नहीं, पोट के मात्त हम से company के हालत धिगड़ गया, नहीं तो company में सब करजा के अलावा, मतलब करजा इतना ज्यादा लिये थे, इसके कारण stock के उपर पेसार था नहीं, तो प्रेसार उतना ज्यादा नहीं देखने को मिलता, तो रही बात इस company के चार्ट पटन का, तो उसके बारे में पहले दिखा चुको हो, तो last company के बारे में बात करूंगा, जिसका नाम है JSW Steel, JSW Steel आप सबी जानते ही, इंडिय के एक leading company, और market cap का हिसाफ से number one company है, एक लाग पैसेट हचार क्रोड से आसपास है, तो इस company को पर पिछले दिनों में, एक market open होने के बाद, एक देखे big grass देखने को मिला था, तो उसके बाद recovery किया, तो क्यूँ इस तरीके से गिराबड को मिला थे, कि market हमें सा panic situation के उपर create, मतलब focus रखते है, कोई भी अगर थोड़ा सा negative point आया ना, तो market मतलब अचानक गिर जाते है, और थोड़ा सा sentiment अगर ठीक हुआ, तो अचानक भाग जाते है, इस तरीके से चलता रहता है, तो इसमें कोई, इतो trading वाला काम हो गया, तो trading मे इस तरीके से information से में पहले आपको दे देता हूँ आपे, जहापे आपको बहुत सरे जानकरी मिनने के बाद, आप trade बिंदस ले सकते हैं, तो GSW Steel में ऐसे क्या हुआ, जिसके उपर market ओपर होने के बाद ही एक big rest देखने को मिला था, around around top level से down level तक देखू, तो एक person के आसपा बड़ा कारण नहीं है, फिर भी जो कारण है वो obviously importance है, वो कारण वेपसाइट के आपपर आ चुका है, mind दिखका जो वेपसाइट के उपर इस कारण को publish किया गया है, तो कारण के बताजा है, after 24 years, services, आप देख सकते हैं सेसागिरी राओ, जो actually joint managing director and group CAO थे, तो वो क्या किया उन्होंने 25 साल का उसका service, जो carrier है, वो retire किया, तो इस retirement के कारण स्टॉक के उपर एक पेसार देखने को मिला, देखिए, retirement के कारण आपको पेसार इसलिए देखने को मिला, यूँकि मानके चलिए, आप एक दुकान से product खरीदरी करते हैं, मानके चलिए, जिस बैक्ती से आप product खरीदरी करते थे, वो आपको discount देता था, उधारी देते थे, सब कुछ मिलता था, तो इस दुकान से नहीं, उस logo में आपको लगाव था, तो मानके चलिए, वो उन्होंने retirement कर लिया, और उनको बेटे को दुकान में बिठा दिया, जो आपको उधारी नहीं देते, और पै आपको अच्छा लगता था, तो अभी नया एक management join करेंगे, तो वो किस तरगे से काम करेगा, वो अलग data रहेगा, तो उसी सब से एक थोला सा panic scenario केरेट हुआ, तो इसलिए market को एक गिरावर देखने को मिला, फिर से recovery भी हो गया, तो चिंता करने का जुरूरत नहीं, इसके प एक like जूरू करदाना, आपके like मुझे बहुत motivate करेगा, प्लीज लाइक करना, मिलते नेक्स वीडियो में, तब तक लाचे जरी अपने ख्याल रखिए, बाई